हेलो दोस्तों, मैं संदीप उइके आज की इस वीडियो पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो पर एकलव्य आवासीय विद्यालय की प्रवेश परीक्षा जो कि एडमिट कार्ड के बारे में भी चर्चा करूंगा और इंग्लिश के दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको यहां पर बताऊंगा, ठीक है ना दोस्तों। तो चलिए, आप बहुत से स्टूडेंट बोले कि सर एडमिट कार्ड कब आएगा, अब क्या पेपर होगा, कब होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप भी इस वेबसाइट में दोस्तों गूगल में सर्च करना एमपी ट्राइबल, ठीक है ना, Madhya Pradesh special residential academy social society, ठीक है, एमपी सारस है जिसका दोस्तों शॉर्ट में। तो ये ट्राइबल अफेयर्स विभाग के द्वारा जारी होता है जो कि एमपी गवर्नमेंट है। तो आप दोस्तों वह साइट पर जाओगे या वह मैं दोस्तों चेक करता हूँ, लेकिन इसमें क्या एडमिट कार्ड का ऑप्शन बिल्कुल भी अभी तक नहीं बता रहा, केवल इसमें यही बताता है। इससे आप क्या है किए गए आवेदन की रसीद प्राप्त करने हेतु यहाँ क्लिक करें। तो दोस्तों यहाँ पर केवल जो आपने अप्लाई किए हैं उसी की रसीद ही केवल यहाँ पर अभी क्या है मिल रही है। तो दोस्तों जब भी आपका एडमिट कार्ड जो जारी होगा तो जो कि यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा एडमिट कार्ड वाला, तो जो कि अभी तक नहीं आया है दोस्तों, कब आएगा इसकी कोई जानकारी नहीं है। मैं अधिकतर दोस्तों जो एकलव्य आवासीय विद्यालय वहाँ के टीचर से भी संपर्क किया, लेकिन उन्हें भी कोई जानकारी नहीं है। तो दोस्तों आपको बेहतरीन तैयारी करते रहना है, जब भी पेपर होगा तो मैं आपको जानकारी दूंगा। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल हम यहाँ पर इंग्लिश के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हम करते हैं। तो चलिए, महत्वपूर्ण है, फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है आप देखिए स्क्रीन पर। चलिए, दिस इज खाली स्थान एप्पल। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए दिस इज, इसके बाद में कौन सा, अगर दोस्तों यहाँ पर एप्पल है तो एन लगाएंगे, दा लगाएंगे, ए लगाएंगे, ऑन। तो ये दोस्तों क्या आर्टिकल होते हैं जो कि ए एन दा लगाना पड़ता है। तो तीन में से क्या लगाओगे, जब भी आपको इस तरीके से दोस्तों एक वीडियो में ट्रिक जो होता है वो बताऊंगा। फिलहाल हम आपको यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा, ठीक है ना। तो देखिए ए एन दा की बात, तो ये दोस्तों कब आएगा, जब आपके स्वर जो क्या दोस्तों उच्चारण में क्या है व्यंजन आए। व्यंजन मतलब क्या है, काकलम, जैसे काऊ, तो काऊ आता है दोस्तों, का आ रहा है, उसमें हम क्या लगाएंगे, काकलम, ठीक है ना। उसके बाद दोस्तों क्या है, एन। एन कहाँ लगता है, जहाँ पर जिस वर्ड के उच्चारण में क्या हो, स्वर मतलब वावेल की ध्वनि हो। जैसे हम दोस्तों एप्पल लिखे तो हिंदी में आपको टाइप करके देखना है, एप्पल ए आ रहा है, इस तरीके से एप्पल लिखते हैं, मतलब ए डी आ रहा है दोस्तों जी क्या है व्यंजन, हम सॉरी कॉन्सोनेंट है, मतलब वावेल है दोस्तों, ठीक है ना। जी क्या है वावेल है, मतलब स्वर है। तो स्वर के सामने हम क्या लगाएंगे, एन, मतलब A option is the correct हो जाएगा। आपको इतना ध्यान रखना है, ठीक है ना। स्वर है उच्चारण में आए तो हम क्या लगाएंगे, एन लगाएंगे। व्यंजन आ जाए तो क्या लगाएंगे, ए लगाएंगे। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, तो ए आ जाएगा फर्स्ट का, A option is the correct. तो Mohan is a Khalistan noun, तो मोहन कौन सा नाउन है आपको बताना है, प्रॉपर नाउन, जो कि D option is the correct हो जाएगा। पांच प्रकार नाउन के प्रकार हैं, सभी आपको बनना चाहिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, the masculine gender of the word poetess. तो पोएटेस मतलब क्या होता है इसका आपको बताना है, मैस्कुलाइन जेंडर मतलब पुल्लिंग शब्द बताना है दोस्तों। पुल्लिंग शब्द क्या होगा बताइए, पोएटेस का हो जाएगा दोस्तों पोएट, जो कि कवि होता है, इसका मतलब होता है कवित्री या लेखिका, ठीक है ना। पोएट मतलब क्या होगा, कवि जो कि लेखक होता है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है फोर नंबर का, what is the plural noun of ball. तो बॉल मतलब क्या होता है दोस्तों, गेंद होता है, बॉल्स का क्या हो जाएगा बॉल, जो कि ये ऑप्शन इज द करेक्ट हो जाएगा, प्लूरल नाउन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है दे खालिस्तान गोइंग टू भोपाल। तो आपको बता रहे हैं दोस्तों क्या बताना है, यहाँ खालिस्तान में क्या आएगा, दे खालिस्तान गोइंग टू भोपाल मतलब वे भोपाल जा रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखिए प्लूरल दिया मतलब दे, तो उसके साथ हमें आर लगाना पड़ेगा, इज, और दोस्तों यहाँ पर एम, तो जे एक वचन के साथ आता है, प्लूरल के सामने क्या आता है, आर आएगा, तो ये ऑप्शन इज द करेक्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको रेमिंग वर्ड का बताना है। तो what is the rhyming word of fight. Fight का क्या आपको बताना है, रेमिंग वर्ड मतलब समान ध्वनि जो कि इसी तरीके से उच्चारण में आए। तो फाइट का क्या हो जाएगा दोस्तों, नाइट। देखिए फॉल, नेस्ट, कास्ट, जे क्या अलग ध्वनि है, केवल सेम ध्वनि वाले को हम क्या कहते हैं, रेमिंग वर्ड कहते हैं, नाइट सही हो जाएगा। तो दोस्तों और हमारे स्कूल एग्जाम नॉलेज चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लेना है। मैं संदीप उइके आपको बेहतरीन तरीके से हर एक कंटेंट आपको बताता हूं एकलव्य आवासीय विद्यालय की तैयारी के लिए। तो दोस्तों आपको क्या लाइक कर देना है और कमेंट जो भी वीडियो सही लगे तो प्लीज़ करना है। चलिए फिर क्या है, copper is the Khalistan noun. तो आपको बताना है दोस्तों कॉपर कौन सा नाउन हो जाएगा। कॉपर देखिए कॉपर है, गोल्ड है और क्या है सिल्वर, इस तरीके से सब क्या होती है मटेरियल नाउन होते हैं। तो क्या C option is the correct हो जाएगा। कॉपर है मतलब तांबा, आप सभी जानते हैं। What is the plural form of table. तो टेबल का क्या हो जाएगा दोस्तों प्लूरल, बहुत आसान है, D option is the correct हो जाएगा, टेबल्स। फिर नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन क्या है, the is Khalistan is the national bird of India, मतलब द, तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है क्या आएगा, is the national bird, bird मतलब पक्षी होता है, जो कि इंडिया का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है, पैरेट, पीकॉक, स्प्रो, कॉक। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा पीकॉक, जो कि B option is the correct हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, How many types of tense, tense के कितने प्रकार होते हैं आप सभी को पता होगा, जो कि क्या हो जाएगा डी ऑप्शन, मतलब तीन प्रकार के टेंस होते हैं। तो दोस्तों आपको बेहतरीन तरीके से ध्यान रखना है। और दोस्त आपको बता दूँ, बता दिया हूँ कि क्या है, एडमिट कार्ड अभी नहीं आए हैं, अब कब होगा इसकी जानकारी मेरे को भी दोस्तों मैं चेक करता हूँ, अभी नहीं है। एकलव्य जैसे आप अगर आपके क्या पास में कोई विद्यालय हो तो आप वहाँ जाकर टीचर से आप संपर्क कर सकते हैं, कोई पढ़ रहा है तो मेरे कॉन्टैक्ट में जितने दोस्तों एकलव्य आवासीय विद्यालय के टीचर हैं उनसे मैं संपर्क करता रहता हूँ, बट अब उनके पास भी कोई अभी जानकारी नहीं है। तो मैं जैसे ही जानकारी होगी आपको बताऊँगा, ठीक है ना। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।